हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर प्रीती कुमारी है। मैं EyeQ super speciality eye hospital के साथ एक Cataract और ग्लूकोमा सर्जन हूँ। आज मैं आपसे ग्लूकोमा से रिलेटेड कुछ कॉमन क्वेरीज सॉल्व करने आई हूँ। मुझसे कई लोग पूछते हैं कि अगर मेरे परिवार में किसी को ग्लूकोमा है तो क्या मुझे ग्लूकोमा बनने का के ज़्यादा चांसेस हैं, रिस्क ज़्यादा है? जी हाँ, बिल्कुल। स्टडीज़ कहती हैं कि अगर आपके सिबलिंग्स में, पेरेंट्स में ग्लूकोमा है तो आपको नॉर्मल पॉपुलेशन से नाइन टाइम्स हायर रिस्क है ग्लूकोमा बनने का। अगर आपके ग्रैंड पेरेंट्स को ग्लूकोमा है तो आपको नॉर्मल लोगों से टू टाइम्स हायर रिस्क है ग्लूकोमा बनने का। ग्लूकोमा डायग्नोस पेशेंट्स में 50 परसेंट से ज़्यादा लोगों में फैमिली हिस्ट्री पॉजिटिव होती है। तो क्या कोई आई एक्सरसाइजेज हैं, डाइट है या दवाई है जिसको आप लेकर ग्लूकोमा को बनने से प्रिवेंट कर सकते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। तो फिर आपके हाथ में क्या है, आप क्या कर सकते हैं? देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट है ये समझना कि ग्लूकोमा को हम जितनी जल्दी डिटेक्ट करेंगे हम उसका उतना बेहतर इलाज कर सकते हैं और आपके आईसाइट को बचा सकते हैं। इसलिए सबसे पहला आपको रेगुलर साल में एक बार आंखों की प्रेशर और आंखों की नसों को चेक करवाना है। दूसरा, अगर आपके आई डॉक्टर ने आपसे किसी भी तरह के ग्लूकोमा टेस्ट करवाने को कहा है तो उन्हें इमीडिएटली कराइए, डिले मत कीजिए। तीसरा, अगर आपको बीपी, शुगर, माइग्रेन या स्लीप एपनिया जैसी कोई बीमारी है तो उसे कंट्रोल में रखें, उससे आपकी ऑप्टिक नर्व की हेल्थ बनी रहेगी। और चौथा, अगर आपकी आंखों में किसी भी तरह का पेन होता है, आंखों में हेडेक के साथ पेन होता है, रेडनेस होती है, फोटोफोबिया, लाइट में दिक्कत हो रही है, आपके आंखों के सामने रंगीन गोले दिखाई दे रहे हैं, साथ में उल्टी या वॉमिटिंग, नोजिया के कंप्लेंट्स आ रहे हैं, तो ये सब आंखों में बढ़े हुए प्रेशर की साइंस हैं। इसीलिए इमीडिएटली अपने नियरेस्ट आई स्पेशलिस्ट से अपने आंखों के प्रेशर को चेक कराएं। याद रखिए, सतर्क रहने से आप अपने आंखों को बचा सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपके आंखों में किसी भी तरह की क्वेरी है तो हमारे कमेंट सेक्शन में अपने क्वेरीज को छोड़िए, हम आई रिलेटेड हर प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you.